हेलो नमस्ते दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग? I hope आप सभी लोग अच्छे होंगे। तो जो मैं आप लोगों के साथ रेसिपी शेयर करती हूँ वो आपको अगर अच्छी लगती है तो मेरे वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब एंड अच्छी लगे तो शेयर कर दीजिएगा। ये हमारी तरफ से छोटी सी रिक्वेस्ट है। और चलिए वीडियो को शुरू करते हैं, रेसिपी स्टार्ट करते हैं।
आज मैं आप सभी के साथ इडली और सांभर की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। ये मैंने इडली सूजी से बनाई है, बहुत ही स्पंजी बनी है, बहुत ही सॉफ्ट बनी है। और इस सांभर मैंने किस चीज़ से बनाया है इसको देखने के लिए आप पूरा वीडियो वॉच करिएगा। चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ हमने लिया है कुछ सब्जियाँ, जिसमें मैंने प्याज, आलू, टमाटर, गाजर, मिर्च लिया है। और ये मैंने कुकर को रख दिया है गैस पर और उसमें मैंने तेल गरम करने के लिए डाल दिया है, थोड़ा सा राई डाल दिया है, थोड़ा सा प्याज डाल दिया है और एक मिर्ची डाल के अच्छे से फ्राई कर लिया है। और फिर उसके बाद मैंने बची हुई सब्जियों को अच्छे से डाल दिया है और उसको भी थोड़ा सा अच्छा सा थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे, क्रंची हो जाएगी। और उसके बाद हम इसमें डालेंगे सांभर मसाला और उसके बाद हम डालेंगे इसमें नमक स्वाद अनुसार और थोड़ी सी हल्दी। बस उसके बाद हम इसको अच्छे से फ्राई करेंगे। और अब देखिए मैंने क्या डाला है, ये बचे हुए चावल। इसमें मैंने बचे हुए दो चम्मच चावल डाला है और आधी कटोरी मैंने दाल डाली है। तो ये मैंने सांभर किस चीज़ से बनाया है, बचे हुए दाल और चावल से। तो अब सभी चीज़ों को हम अच्छे से भून लेंगे। फिर उसके बाद हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर देंगे। भूनना बहुत ज़रूरी है, थोड़ा सा भूनेंगे तो स्वाद अच्छा आ जाएगा। और लास्ट में हम डालेंगे इसमें इमली का पानी। आप इमली की पानी की जगह पर थोड़ा सा आमचूर पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं अगर इमली का पानी ना हो। और बस ये थोड़ा सा और चला देंगे ताकि इसमें जो थोड़ा सा पानी वाला टेस्ट आता हो ना तो वो थोड़ा सा पक जाएगा। और बस इसमें हम दो से ढाई गिलास पानी डाल देंगे और सीटी लगा देंगे लगभग एक से दो। और बस चलिए अब बनाते हैं इडली। इडली की तैयारी करते हैं। तो यहाँ हमने सूजी ले लिया है लगभग दो कटोरी और इसमें मैंने एक कटोरी दही डाल दिया है, टेस्ट के अनुसार नमक डाल दिया है, थोड़ा सा चला दिया है और बस थोड़ा थोड़ा पानी करके इसको मैंने घोल दिया है। और घोल करने के बाद हमने इसको रेस्ट के लिए रख दिया है लगभग आधे घंटे के लिए। ये अभी पानी सोखेगा तो जब ये आधे घंटे के बाद देखेंगे ना तब जितना पानी लगेगा उतना डालेंगे। तो मैंने उसके बाद देखा था थोड़ा सा पानी इसमें कम लग रहा था, थोड़ा मैंने पानी डाल के और अच्छे से चला दिया। और फिर उसके बाद हमने इसमें इनो डाल दिया।
लगभग एक चम्मच, और बस चला दिया। ये मेरा इडली का बैटर तैयार हो गया है। तो चलिए अब इडली बनाना शुरू करते हैं। तो ये मैंने इडली स्टैंड ले लिया है। तो इसमें मैंने लगभग घी लगा दिया है थोड़ा थोड़ा करके, और उसके बाद इसको इडली बैटर जो है वो फिल कर दिया है। फिल करने के बाद इसको मैंने इडली मेकर में रख दिया है। इडली मेकर को पहले मैंने थोड़ा सा बॉईल करने के लिए रख दिया था एक गिलास पानी डालकर, ताकि पानी उसमें अच्छा सा बॉयल हो जाए और इडली अच्छे से और जल्दी से पक जाए। तो पानी बॉईल करने के लिए हम थोड़ा पहले रख देंगे। तो ये देखिए बॉईल हो गया है और बस उसके बाद हम इसको इडली रख देंगे। इडली लगभग पंद्रह से बीस मिनट के लिए इसको पकाएंगे। तो पकने में लगभग पंद्रह से बीस मिनट लगते हैं। तो ये देखिए बनकर तैयार हो गया है इडली और सांभर भी बन गया है। तो चलिए हम दोनों सर्व कर लेते हैं। तो ये मेरी इडली तैयार हो गई है और सांभर भी तैयार हो गया है। आपको हमारी ये रेसिपी अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट ज़रूर करिएगा। और जो मेरे चैनल पे नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि मेरी आने वाली नई वीडियो आप तक जल्दी पहुंचे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय।